Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. कल हम लोगों ने संज्ञा का टॉपिक किया था, आज हम करेंगे सर्वनाम का टॉपिक। तो क्वेश्चन कम हो या ज़्यादा हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कंसेप्ट जो है वो क्लियर होना चाहिए। तो संज्ञा का टॉपिक जो है मेरे ख्याल से आप लोगों का क्लियर हुआ होगा। और देखिए, दो लड़कियों के कमेंट आए थे, एक तो श्वेता शर्मा का कहना था कि साधना जो है वह आपने भाववाचक संज्ञा बताया है, क्या वह व्यक्तिवाचक संज्ञा भी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। साधना यदि किसी लड़की का नाम है तो वह एक व्यक्ति विशेष का नाम हो गया, तब वह क्या होगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। और नेक्स्ट विनीता चौधरी, उन्होंने बोला कि गहरा और गहराई में क्या फर्क है। तो देखिए, गहरा जो है वो क्या है? विशेषण है। गहरा या गहरी, क्योंकि उसके आगे यदि हम संज्ञा लगाकर प्रयोग करके देखते हैं तो हमें विशेषण का पता चल जाता है। जैसे गहरा कुआं, गहरी खाई, तो यह क्या है? ये कुआं और खाई की विशेषता है, तो यानी ये क्या है? विशेषण है। लेकिन जैसे ही इस गहरा में ही हम आई प्रत्यय लगा देंगे तो बन जाएगा गहराई, तो ये बना भाववाचक संज्ञा। ठीक है, विशेषण से भाववाचक संज्ञा कैसे बनती है? इसी तरीके से बनती है। गहरा में आई प्रत्यय लगाकर बना गहराई और क्या बन गया? भाववाचक संज्ञा। तो चलिए, आपको समझ में आया होगा। तो आज हम करेंगे सर्वनाम। थोड़ा सा मैं आपको इसके टाइप जो हैं वो उनके बारे में भी बता के और उसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। सर्वनाम देखिए क्या होते हैं, जो कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं। ठीक है, उसके बाद सर्वनाम के कितने भेद होते हैं आपको सभी को पता है, छह होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो थोड़ा थोड़ा सा क्लू जो है वो आपको पता होना चाहिए कि पुरुषवाचक सर्वनाम भी तीन प्रकार के होते हैं। उत्तम पुरुष, जिसमें हम खुद की बात करते हैं अपनी तरफ इशारा करके, जैसे मैं अपने स्कूल गया, जिसमें यहाँ हो गया मैं। हम प्रदर्शनी देखने गए, जिसमें हम, ठीक है, तो ये क्या है? उत्तम पुरुष। और मध्यम पुरुष वाचक सर्वनाम क्या होंगे, जिसमें हम दूसरे की तरफ इशारा करके क्या कहेंगे, जैसे तुमने ऐसा किया, तुम बहुत अच्छा लिखते हो, ठीक है, आप सबके पूजनीय हो, ये क्या हो गया? मध्यम पुरुषवाचक। और तीसरा अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, जब वह व्यक्ति नहीं दिखाई देगा लेकिन हम उसकी बात कर रहे होंगे, जैसे वह वहां से चला गया, ठीक है, उससे बुलाओ, उन्हें अपनी गलती का एहसास है, तो ये क्या है? वह, उसको, उन्हें, ये सब है अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। तो यहीं से प्रश्न जो है वो आपके आते हैं। तो ये था पुरुषवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट निश्चयवाचक सर्वनाम, जिसमें बिल्कुल निश्चय करके बोला जाता है, जैसे कि वह रहा तुम्हारा घर, तो वह क्या है इसमें? निश्चयवाचक सर्वनाम। या उसने मेरे साथ पढ़ाई की थी, तो वहाँ क्या हो गया? उसने क्या हो गया? निश्चयवाचक। इसी तरीके से अनिश्चयवाचक बिल्कुल इसका अपोजिट होगा। कैसे? वह जैसे कि शायद बाहर कोई आया है, अब कोई में कौन हो सकता है पता नहीं, ठीक है, तो ये निश्चय नहीं है, तो जहाँ निश्चय ना हो वह है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जैसे किसी से कुछ मत कहो, किसी से और कुछ, ये सब क्या है? अनिश्चयवाचक। प्रश्नवाचक सर्वनाम तो आप सभी जानते हैं, जहाँ क्वेश्चन मार्क आ जाता है, जिस, जिसमें क्यों, क्या, कब, किसे, कौन, ये सभी शब्द आ जाएँगे, ठीक है, यहाँ पता लग जाएगा आपको। संबंधवाचक जिसमें जो, सो, जिसे, वह, जो, वह, जैसा, वैसा, ये सभी शब्द आएँगे। और अंत में निजवाचक सर्वनाम जिसमें स्वयं, खुद, अपने आप, ये सभी आएँगे, ठीक है। जैसे उसने खुद ही परेशानी अपनी निपटा ली, वह अपने आप ही अपना घर ढूंढ लेगा, वह खुद वहाँ से चला गया, ये सभी क्या हुए? निजवाचक। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन वन देखिए, कुछ सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। यहाँ जो शब्द है कुछ, इस सर्वनाम का प्रयोग किसमें किया जाता है? सजीव प्राणियों के लिए किया जाता है, निर्जीव प्राणियों के लिए किया जाता है, निर्जीव पदार्थों के लिए किया जाता है, दोनों के लिए करते हैं या किसी के लिए नहीं करते हैं। तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको क्या बताया था कि कुछ जो शब्द है यह हमें सर्वनाम के किस प्रकार में मिलता है? कुछ यानी अनिश्चयवाचक, ठीक है। तो आप सोचिए इनमें से सही आंसर क्या होगा। कुछ शब्द का प्रयोग हम सर्वनाम के अंतर्गत किनके लिए करेंगे? तो यहाँ पर बिल्कुल आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, निर्जीव पदार्थों के लिए। इसको भी वाक्य में प्रयोग करके आप देख लें, जैसे कि कुछ सामान वहाँ रखा है, ठीक है, तो कुछ रखा है तो ये क्या है? सामान की बात हो रही है, निर्जीव पदार्थ है। यदि हम कुछ व्यक्ति वहाँ रखा है ऐसा नहीं बोल सकते, यानी सजीव प्राणियों के लिए प्रयोग नहीं होता है, तो आंसर बी रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, आज देश को किसी, आज देश की किसी को चिंता नहीं है, तो इस वाक्य में किसी को, ये कौन सा सर्वनाम है? निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक या निजवाचक? तो सोचिए फटाफट से कि ये जो किसी को है यह सर्वनाम का कौन सा प्रकार है।
तो चलिए आप लोगों ने पता कर लिया होगा, आंसर रहेगा कि अनिश्चयवाचक सर्वनाम, ठीक है? क्योंकि यहाँ पर यह नहीं पता लग रहा है कि हम किसकी बात कर रहे हैं। आज देश की किसी को, अब किसी में तो कोई भी हो सकता है, ठीक है? तो ना तो ये निश्चय है, ना ही यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है और ना ही यहाँ पर खुद की कोई बात हो रही है। तो आंसर होगा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम कितने हैं? तीन, चार, पाँच या सात? तो मैंने आपको बताया था पुरुषवाचक सर्वनाम कितने होते हैं। तो कितने होते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम जिसमें एक वक्ता होता है, ठीक है, सुनने वाला भी होता है और किसी अन्य के लिए भी जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है वो होता है पुरुषवाचक सर्वनाम। तो ये होते हैं तीन, ठीक है, उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। बोलने वाले के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है उन्हें क्या कहेंगे? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष या इनमें से कोई नहीं। तो यह पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत बोलने वाले के लिए जो बोल रहा है तो उसे हम किसके अंतर्गत रखेंगे? तो यहाँ पर बिल्कुल समझ में आ रहा है कि जो इंसान बोल रहा है, जो खुद क्या है, वक्ता है, तो वो क्या होगा? उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष या अन्य पुरुष? और लास्ट क्या है? इनमें से कोई नहीं। तो मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? तो यहाँ पर यह क्या है? उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, ठीक है, जिसमें मुझे आता है, मैं आता है, मेरी आता है, हम आता है, हमारा आता है, हमको आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है सिक्स क्वेश्चन, निम्न में उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम है। अब देखिए, अब इसमें उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम पूछ लिया गया है, तो अब आप फटाफट से इसका आंसर जो है वो बता सकते हैं, कोई भी यहाँ पर गलती नहीं करेगा क्योंकि बिल्कुल क्लियर जो है हो चुका है कि उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम जो है वह क्या होता है।
तो यहाँ आंसर होगा मैं, ठीक है। वहीं पर इन तीनों को भी आप पता करिए कि ये तीनों जो है यह कौन सा, कौन से पुरुषवाचक सर्वनाम है। तुम यह जो है वह मध्यम पुरुष है, आप जो है यह भी मध्यम पुरुष है, और वह जो क्या है अन्य पुरुषवाचक, ठीक है। निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? क्या, कुछ, कौन और यह। तो देखिए निश्चयवाचक सर्वनाम जो है उसे हम संकेतवाचक भी बोल सकते हैं कि क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, निश्चय यानी किसी के ऊपर संकेत करके हम जब बोल रहे होते हैं तो वो है निश्चयवाचक सर्वनाम। तो यह क्या जो है वह क्या है, यह तो प्रश्नवाचक सर्वनाम हो गया। कुछ जो है वह कौन सा सर्वनाम हो गया, कुछ अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। कौन जो है यह प्रश्नवाचक हो गया। तो आंसर हमारा क्या बचता है, डी, ठीक है। जहां पर हम बोल रहे हैं कि यह रखी उसकी पुस्तक, तो यह यानी देखकर ही तो बता रहे हैं, तो ये क्या है, निश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक सर्वनाम इसमें से कौन सा है? कौन, कोई, जो या क्या। तो अब आपको बताने की जरूरत नहीं है, आप लोग फटाफट से इनका आंसर जो है वो खोज लेंगे कि अनिश्चयवाचक सर्वनाम इसमें कौन सा है। तो यहाँ पर जो आंसर है वो बिल्कुल सही आंसर है कोई, ठीक है। कौन जो है वो प्रश्नवाचक हो गया, जो संबंधवाचक हो गया, और क्या जो है यह भी क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। संबंधवाचक सर्वनाम बताएं, कोई, जो, मेरा या उसका। तो देखिए क्वेश्चन जो है वो आपको इसलिए अब सरल लग रहे हैं क्योंकि आपने कंसेप्ट जो है वो क्लियर कर लिया है, ठीक है। संबंधवाचक सर्वनाम इनमें से कौन सा होगा, तो चारों ऑप्शन जो है वही आपको पता होने चाहिए। तो यहाँ पर कोई जो है वह क्या है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। मेरा जो है वह क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम। उसका जो है वह क्या है, निश्चयवाचक सर्वनाम। और आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन बी, संबंधवाचक क्या है, जो। निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? वह स्वयं नहीं आना चाहती, आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी। तो आप, आप लोगों ने सभी समझ लिए हैं सर्वनाम के प्रकार, तो यही जो है आपके ऑप्शन वाक्य में प्रयोग करके एग्जाम में पूछ लिए जाएंगे, ठीक है। तो प्रश्न जो है वो यही नहीं आने वाले हैं, एग्जामिनर अपने अकॉर्डिंग जो है कुछ भी दे सकता है, आपको बस क्या है कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए।
तो यहाँ पर गलत वाक्य जो है कौन सा रहेगा? और वो भी सर्वनाम जो है उसमें गलती है। तो यहाँ पर आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है? मैं तेरे को एक घड़ी दूँगा, तो यहाँ तेरे को जो सर्वनाम है ये गलत है, या तो हो सकता है कि मैं तुम्हें एक घड़ी दूँगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। निम्नलिखित में कौन सा समूह प्रश्नवाचक सर्वनामों का है? जो सो जिसे वह जैसा, कौन किसे किसने कब क्या, जिसे वह कोई किसी उसकी, मैं मेरा हमारा मुझे या हम। तो यहाँ प्रश्नवाचक सर्वनाम जो है वह कौन सा है? तो बिल्कुल स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया था कि प्रश्नवाचक सर्वनाम कौन से होते हैं, जिसमें आएगा कौन, किसे, किसने, क्या, कब, ठीक है। तो ये सभी क्या है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए ट्वेल्व, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? मुझे घर जाना है, आपके आने पर मोहन भी आएगा, मैं अपना खाना खा लूँगा, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जिनको अब बिल्कुल इजी लगने लगा है, इसका मतलब आप लोगों का सर्वनाम में से कोई भी क्वेश्चन जो एग्जाम में गलत तो अब नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सर्वनाम का गलत प्रयोग, मुझे घर जाना है, ये तो बिल्कुल सही लग रहा है, ठीक है। आपके आने पर मोहन भी आएगा, यह भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी देखिए, मैं अपना खाना खा लूँगा, तो इसमें भी कोई गलती नहीं है, सर्वनाम में बिल्कुल मैं अपना खाना खा लूँगा बिल्कुल ठीक है, यहाँ पर कोई भी गलती नहीं है, इसलिए ऑप्शन रहेगा डी। थोड़ा पानी दीजिए, इस वाक्य में थोड़ा शब्द क्या है? विशेषण है, सर्वनाम है, निपात है या क्रिया विशेषण है? तो आप सोचिए यहाँ पर कि थोड़ा पानी दीजिए, इस वाक्य में थोड़ा शब्द क्या है? तो देखिए इतना अच्छे तरीके से आप लोगों को अभी तक ये चीजें समझ में आई होगी कि पानी क्या है, पानी संज्ञा है और संज्ञा के आगे क्या लगा है, थोड़ा, ठीक है। कम भी हो सकता था यहाँ, ज्यादा भी हो सकता था यहाँ। तो पानी की क्या बताई है, विशेषता बताई है, थोड़ा पानी। तो अब फटाफट से सही पर देखें क्या है, ये विशेषण है, सर्वनाम है, निपात है या क्रिया विशेषण है। तो ये क्या है, ये सर्वनाम नहीं है क्योंकि सर्वनाम में तो हमने देखा ही नहीं थोड़ा। निपात, निपात नहीं है।
क्रिया विशेषण भी नहीं है, क्रिया की विशेषता नहीं बताई जा रही। आंसर क्या है? ऑप्शन ए, विशेषण। ठीक है, तो अब सर्वनाम करते करते कहीं आप विशेषण को जो हमने पहले भी समझा था भूल तो नहीं गए, इसलिए ये क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर कर दिया गया था। तो इस तरीके से संज्ञा और सर्वनाम दो टॉपिक जो है वो आपको बिल्कुल क्लियर होते हैं। यदि आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो जो है वो हम करेंगे विशेषण। आप लोग विशेषण का टॉपिक जो है वो बहुत अच्छे से पढ़कर आइएगा। क्वेश्चन कम हो या ज्यादा हो, जैसा मैंने पहले भी कहा था, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको जो क्लियर होना चाहिए क्या टॉपिक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.